नमस्कार दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने बात की थी Atal जी के जीवन के ऊपर, कैसे उनका राजनीतिक सफर शुरू होता है, कैसे एक ब्राह्मण व्यक्ति जो है वो नॉनवेज का पुजारी है, कैसे उनका प्यार कभी परवान नहीं चढ़ पाया, कैसे उनके पढ़ाई के दिनों में पिताजी के साथ उन्होंने कॉलेज में एक साथ पढ़ाई की, हॉस्टल के रूम शेयर किए। इस वीडियो में हम आज बात करेंगे उनके राजनीतिक फैसलों के बारे में। ऐसे राजनीतिक फैसले या ऐसे राजनीतिक निर्णय जो सही थे या गलत थे, इसकी चर्चा जो है हम आज इस वीडियो में करेंगे। सबसे पहले उनके ऐसे निर्णय जिसकी छाप जो है आज की राजनीति में भी दिखाई दे रही है। सर्व शिक्षा अभियान जिसे 2001 में लॉन्च किया गया था, Atal जी के कार्यकाल में ही हुआ था। चार साल के अंदर ही स्कूल ड्रॉप आउट रेट, यानी कि जो बच्चे स्कूल छोड़ देते हैं बीच में ही, वो रेट जो है वो 60% कम हो गया था। इसी की तर्ज पर 2010 की फंडामेंटल राइट को आधार मिलता है, जिसके कारण आर्टिकल 21 ए यानी कि राइट टू एजुकेशन बना और जिससे 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को शिक्षा का अधिकार मिला है। आज जो जीएसटी का श्रेय लेने की होड़ मची हुई है, उसका भी श्रेय उनकी दृष्टि को जाता है। एक कॉमन टैक्स की बात उन्होंने ही पहले शुरू की थी, जिसके बाद की यूपीए गवर्नमेंट ने इस काम को आगे बढ़ाया और पिछले साल एनडीए सरकार ने पास किया। किसान क्रेडिट कार्ड की शुरुआत भी उनके कार्यकाल में हुई थी। बीटी कॉटन, जिसके कारण Gujarat, महाराष्ट्र जैसे इलाकों में डेवलपमेंट की बाढ़ आ गई। Gujarat में Modi राज जो है वो लगातार इसी कॉटन के उत्पादन के भरोसे बार-बार लगातार आती रही, उसका श्रेय भी Atal जी को ही जाता है। Atal जी के कार्यकाल में कुछ घटनाएं ऐसी भी हैं जो यह सिद्ध करती हैं कि वो भी एक मनुष्य थे। उनके भी निर्णय में उतार चढ़ाव थे, हर निर्णय उनके देश हित में थे ऐसा नहीं कहा जा सकता। अनेक ऐसे उदाहरण हैं जहां लगता है कि काश यह फैसला जो है उन्होंने ना ली होती, या काश यह बातें जो है वो उन्होंने ना कही होती, तो शायद वो सच में एक आदर्श, एक युग पुरुष बन सकते थे। मगर मनुष्य होने के अपने कुछ कमियां होती हैं, अपनी कुछ खामियां होती हैं, जो हमें Atal जी के जीवन में भी दिखाई देती हैं। एक ऐसा वाकया जिससे उनकी पार्टी हमेशा भुनाती नजर आती है कि उन्होंने 23 दिन भारत छोड़ो आंदोलन के वक्त जेल में बिताए थे। मगर जब दस्तावेजों के हवाले से देखा जाता है तो पता चलता है तो जेल तो गए थे, मगर उनके इकबालिया बयान के कारण करीब 6 देशभक्तों को आजीवन कारावास की सजा हुई थी। इस मुद्दे को फ्रंटलाइन मैगजीन ने बहुत ही डिटेल में छापा था। नीचे सेक्शन में मैंने उस रिपोर्ट की लिंक दी हुई है, आप अगर समय पाएं तो जाकर उसको पढ़ सकते हैं। यहाँ तक कि एक समय में जनता पार्टी के सबसे कद्दावर नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने भी उनके भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल होने को लेकर अतीत में सवाल उठाए थे, मगर जब से भाजपा में शामिल हुए हैं तब से इस मुद्दे पर उन्होंने जो है वो खामोशी अपना ली है। ऑपरेशन विजय या Kargil युद्ध।
इस युद्ध में भी कुछ खामियां दिखाई देती हैं। यह युद्ध एक ऐसे दौर में हुआ जब Atal जी Pakistan के साथ लगातार संपर्क में थे। उस युद्ध की वाहवाही दोनों मुल्कों ने लूटी, मगर नतीजा किसी के हक में नहीं निकला। Kargil युद्ध से पहले Atal जी बस लेकर कश्मीर से Pakistan गए, लाहौर समझौता किया नवाज शरीफ से, मगर कुछ महीनों के अंदर ही Pakistan ने अपना रंग दिखाते हुए Kargil और टाइगर पॉइंट पर कब्जा कर लिया। इस युद्ध में भारत के लगभग 600 सैनिक शहीद हुए, वहीं Pakistan के भी 400 से अधिक सैनिक मारे गए। आधिकारिक रूप से इस युद्ध का कोई भी नतीजा नहीं निकला। इसी युद्ध के कुछ महीनों के बाद और एक वाकया हुआ जहां वे फिर से विफल दिखाई देते हैं। Kandhar Hijack, आपको याद होगा कि IC 814 जो काठमांडू से दिल्ली चलती थी 24 दिसंबर 1999 को हाईजैक कर ली गई। फ्लाइट को इमरजेंसी में उतारा गया अमृतसर में। पंजाब पुलिस की स्पेशल एंटी टेररिस्ट कमांडो जो थी वो तैयार थी ऑपरेशन करके लोगों को सेफली रेस्क्यू करने के लिए, मगर दिल्ली से आदेश आता है कि कोई भी अपघटना यानी कि कैजुअलिटी नहीं चाहिए और पंजाब पुलिस को हिदायत दी जाती है कि आप दूर रहें। खैर, फ्लाइट वहां से पहुंचती है लाहौर, फिर वहां से दुबई और फिर Kandhar, जो कि Taliban का गढ़ माना जाता है। फ्लाइट में करीब एक सौ इक्यानवे लोग थे, जिसमें से 15 क्रू मेंबर थे। उनकी जान के एवज में 3 टेररिस्ट को छोड़ने की बात शुरू हुई और अंत में सर्वदलीय बैठक के बाद 3 आतंकवादी मसूद अजहर, उमर सईद शेख और मुश्ताक अहमद ज़रगार को छोड़ने उस वक्त के मंत्री जसवंत सिंह Kandhar पहुंचे। जानकर हैरानी होगी आपको कि उस वक्त हमने एक सौ इक्यानवे व्यक्तियों को बचा तो लिया, मगर उन 3 आतंकवादियों में से एक अजहर मसूद ने जैश ए मोहम्मद की स्थापना की। वही जैश ए मोहम्मद जिसके तार जो हैं वो 2001 में Parliament Attack से, 2002 में डैनियल पर्ल की मौत से, 2008 में मुंबई अटैक, 2016 के उरी और पठानकोट हमले में भी जुड़े रहे। उमर सईद शेख का हाथ 9/11 की घटना में भी था। इन सारे घटनाओं में कम से कम भारत में जो घटनाएं हुई उसमें 250 से ऊपर लोगों को अपनी जान देनी पड़ी और 350 से अधिक लोग जो हैं वो घायल हुए। अगर आज उस फैसले को देखें कि क्या आतंकियों को छोड़ना सही था, तो शायद लगता है कि नहीं। ऐसा मेरा खुद का नहीं, ऐसा मानना है ex raw chief A S Dulat और सबके चहेते सुब्रमण्यम स्वामी का, जिन्होंने कहा था कि भारत ने बड़ी गलती कर दी, और ऐसी गलती जिसका खामियाजा आज भी भारत के साथ साथ विश्व के बाकी देश उठा रहे हैं और भविष्य में भी उठाते रहेंगे। उसी मसूद अजहर को भारत ग्लोबल टेररिस्ट घोषित करना चाहता है यूएन रेजोल्यूशन के सहारे, मगर ना Pakistan ना ही चाइना इसके पक्ष में है।
उस वक्त अगर भारत ने जिगर दिखा दिया होता तो शायद आज यह नौबत नहीं आई होती। यह सब बातें तो उनके कार्यकाल की रहीं, कुछ बातें उनके राजनीतिक जीवन की भी हैं जिसे सांप्रदायिक कहा जा सकता है। जैसे कि बाबरी मस्जिद विध्वंस से ठीक पहले का उनका भाषण, जहां वे कह रहे हैं कि बाबरी की जमीन पर कुछ नुकीले पत्थर हैं, यज्ञ करने से पहले, भजन कीर्तन करने से पहले जमीन को समतल करना होगा। जब बाबरी गिरा दी जाती है कार सेवकों द्वारा, तब वो बड़ी ही आसानी से अपने बयान को अलग कर लेते हैं। ठीक उसी प्रकार नेली नरसंहार जो Assam में सन तिरासी में हुआ था, जिसमें कम से कम 2000 से अधिक लोग मारे गए थे, जिसमें से अधिकांश बंगाली मुस्लिम थे। Atal जी के भाषण में जिक्र था कि विदेशी लोग यहां आते हैं और सरकार कुछ नहीं करती है। अगर यही चीज पंजाब में होती तो उनके टुकड़े टुकड़े कर फेंक दिया जाता। उनकी भाषण का असर हुआ और बाद में Assam में भी यही हुआ, 2000 लोगों के टुकड़े टुकड़े करके नदियों में फेंक दिए गए। एक तरफ फरवरी 2002 के Gujarat दंगों में Atal जी जो है वो Modi को राजधर्म निभाने की सलाह देते हैं, ठीक वहीं Vajpayee जी BJP की जो नेशनल मीट अप्रैल 2002 में गोवा में हुई थी, ऐसा अपना रंग दिखाते हैं जिसे Secular तो कतई नहीं कहा जा सकता। वो कहते हैं कि मुसलमान जहां भी रहते हैं सद्भाव और घुल मिलकर नहीं रहते। आखिर गोधरा में आग लगाई किसने, आग फैली कैसे, तलवार के नोक पर मत का प्रचार नहीं करना चाहिए। और फिर अंत में कह देते हैं कि गोधरा में जो भी हुआ हम उसकी घोर निंदा करते हैं। कुछ दिनों के बाद संसद में भी कह देते हैं कि मेरा हिंदुत्व स्वामी विवेकानंद का हिंदुत्व है और जिस हिंदुत्व का प्रचार देश में हो रहा है उससे हमें दूरी बनानी चाहिए। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार उनके अंतिम यात्रा में स्वामी अग्निवेश को फिर से कूट दिया गया। फोटो में महिला अपनी सैंडल लेकर बाबा जी को दौड़ा रही है, उसी के साथ साथ लोग अपने कैमरे में उसे रिकॉर्ड करने के लिए साथ ही साथ भाग रहे हैं, मगर रोक कोई नहीं रहा है। इसका मतलब कि घटना सुनियोजित है। और लोग बड़े मजाकिए तौर पर उस फोटो को शेयर करते हुए कह रहे हैं कि हम भी कड़ी निंदा करते हैं, एक बार और कूट दिया जाए तो हम फिर निंदा करने के लिए तैयार हैं। आखिर इतनी बेशर्मी आ कहां से गई है लोगों के बीच में? आज जो तमाशा देख रहे हैं कल उन्हें भी इसी कुटाई का सामना करना पड़ सकता है और बाकी लोग इसकी कड़ी निंदा करने के लिए अभी से तैयार बैठे हैं। एक महापुरुष की शोक यात्रा में ऐसी घटना करने वाले या तो उस Atal जी के अनुयायी हैं जिसका चित्रण मैंने पहले पार्ट में किया था, या उस Atal जी के जिसका चित्रण मैंने अभी कुछ देर पहले किया। इन सारे इतिहास को बताने के पीछे का कारण क्या है?
कारण यह है कि Atal जी के सहारे जो राजनीतिक माइलेज साधने की कोशिश की जा रही है, वो कोई नई बात नहीं है। इससे पहले भी भाजपा में दीनदयाल उपाध्याय जी के संदेहास्पद अवस्था में मृत्यु को भी भुनाने की कोशिश की गई थी और इसी श्रृंखला में आज Atal जी हैं। Congress के लिए भी यह कोई नई बात नहीं है। उनके इतिहास में भी Indira गांधी जी के मरने के बाद उनकी अस्थियों को पूरे देश में घुमाया गया था। Rajiv गांधी जी के भी मरने के बाद यही किया गया था। अगर आज भाजपा Congress की राजनीति से नफरत करती है और अगर भाजपा कहती है कि उनकी राजनीति Congress से विपरीत है, तो शायद Atal जी के अस्थियों को राजनीतिक प्रचार की सामग्री बनाने की कोशिश नहीं की जाती। वैसे भी मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में चुनाव नजदीक हैं। छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में पिछले पंद्रह सालों से भाजपा की ही सरकार है। अगर डेवलपमेंट हुआ होता, जनता के बीच काम किया गया होता, तो Atal जी के अस्थियों की जरूरत नहीं पड़ी होती। छत्तीसगढ़ की ही अगर बात करें तो नया रायपुर का नाम बदलकर Atal नगर कर दिया गया है। अब जिस नया रायपुर में लगभग दस हजार करोड़ रुपए खर्च करने के बावजूद भी मात्र बीस हजार लोग आकर बसे हैं, उसका नाम Atal जी के नाम पर रख देने से क्या आबादी बढ़ जाएगी वहां की? यह सब पहले भी होता आ रहा था और आज भी यही हो रहा है। नाम बदलकर राजनीति चमकाने से थोड़े दिनों की राजनीतिक माइलेज तो अचीव आप कर सकते हैं, लेकिन अधिक दिनों तक आप जनता को मूर्ख नहीं बना सकते। मेरे मन में Atal जी के प्रति इज्जत अभी भी उतनी ही है जितनी यह एपिसोड बनाने से पहले थी। मैंने भी अपने जीवन में बहुत सारी गलतियां की हैं और हर कोई करता है, मगर फेसबुक और व्हाट्सएप पर तारीफों के पुल बांधते समय इतना जरूर याद रखें कि आप किस Atal जी की तारीफ कर रहे हैं। उस Atal जी की जिसे भाजपा का मुखौटा बनाकर फिर से 2019 को जीतने की तैयारी चल रही है, या उस Atal जी की जिसमें देश को आगे ले जाने का सपना था, जो अपने साथियों के साथ-साथ प्रतिद्वंदियों का भी सम्मान करते थे और बराबर का सम्मान पाते थे। अगर कोई ढोंगी अपने आप को Atal जी का शिष्य बताए और उसी के साथ-साथ नेहरू जी और गांधी जी के खिलाफ अभद्र भाषा का प्रयोग करे दिन रात, तो उसे इस एपिसोड के हवाले से आप गलत साबित अवश्य कर सकते हैं। हमेशा की तरह अंत में आप लोगों पर छोड़ता हूं कि आप किस Atal जी को अपना आदर्श मानते हैं। यह जो भी बातें मैंने आपको बताई वो सब मीडिया के माध्यम से ही मैंने हासिल की है, मगर प्राइम टाइम की चमक धमक में असली मीडिया कहीं गुम हो गया है। ऐसी मीडिया जिसके पत्रकार बिक चुके हैं और जिसके पास समय भी नहीं है आम जनता के मुद्दों को लोगों के बीच ले जाने के लिए, जो अपने जमीर तक का सौदा कर चुके हैं, उस मीडिया में इन सब बातों के लिए आज कोई जगह नहीं है। इसी श्रृंखला में Atal जी का एक सपना, जिसमें उन्होंने पूरे भारत की साठ नदियों को जोड़ने का बीड़ा उठाया था, उस सपने पर आधारित हमारा अगला एपिसोड देखना ना भूलें, जिसमें नदियों को जोड़ने के प्रभाव और दुष्प्रभाव के साथ साथ केरल, बिहार, Assam, Gujarat, राजस्थान, उत्तर प्रदेश में हर साल जो आती बाढ़ और बाढ़ से जो नुकसान जो लोगों को झेलना पड़ता है, उसके संबंधों को खोजने की हम कोशिश करेंगे। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने मित्रों, प्रियजनों के साथ इसे जरूर शेयर करें। अगली बार फिर मिलेंगे, इजाज़त दीजिए, तब तक के लिए नमस्कार।